सल्मान नियाजी साब, आज आप लोग आके, मैंने देखा है उनकी बागाइदा, एक इलेक्शन केमिशन से स्तीफे का मुतालवा जरूर किया जा रहा है, लेकिन आप समझतें कि अगर वो नहीं इस तरफ सोचतें तो आप लोग कोई रेफरेंस फाइल करेंगे? देखें, एक चीज तो मैं आपको बता दूँ, अगर पूरी दुनिया की कहीं भी जमूरियत देख लें, अगर इस तरह की इंसिडिन्ट होता, तो कोई अगर कॉन्सिटूशनल बाडी होती और इस तरह का फैसला आता, उनके कॉंडक्ट के बारे में योग इस तरह उनने गलत फैसले किये, तो मौरल अथारिटी जो होती है, उसके तहट तो वो रिजाइन कर जाते हैं, और किसी भी जमूरियत में ऐसा होता तो उनको करना चाहिए, लेकिन यहां पे हमने कानूनी पूजिशन देखनी है, रेफरिंस फाइल करने के लिए, वेदर इस अलेक्शन कमिशन और इस मेंबर्स कमिटेड मिस कॉंडक्ट के नहीं, तो बिलकुल जी मिस कॉंडक्ट में तो फॉल करते हैं, क्यूंके उनका एक तो सप्रेशन अफैक्ट्स है, कानून के बिलकुल पेटेंट वाइलेशन, यह भी नहीं कोई ग्रे अरिया हो, साफ नजर आरह कानून के खिल जा रहे हैं, आइन के खिलाफ जा रहे हैं, और उनका कॉंडक्ट जो है कॉशनेबल है, तो बिलकुल जी रेफरेंस का केस बनता है, हम लोग इस पे अभी फर्दर डिसकॉशन करके, वी विल मूव फॉरवर्ट, और हमारा मानना चाहिए अच्छा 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 एकस कीमिशन पे पूरी नहीं उतरती, किसी विल मुझे के खिलाए बन्दे ने तो दे दिया था, फराहु कुरान ने इस्तीफशा दिया था, रहे हमारा अलमिया जी Feedback, तो कोई मिसाल नहीं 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 देखें अभी भी कुछ मिसाले मौजूद हैं अब अगर हमारी खास कर मैं जुडिशल हिस्ट्री देखू हमारे एक जजज साहब ते अगबाल अमीद वरिमान साहब तो सिर्फ इल्जाम लगा था आखे अपने लोगिशन अठीट हमारे जोंगाल तो कि में गया भी अलकि लिजाकर अचे लोग अनोरे डिग्निटी वाले है एक जो इल्जाम लगता है तो बिलकुल साइट पर हो जाते हैं लेकिन पिलकुल है लेकिन यह तो छोटा मोटा इल्जाम नहींрий पूरा conduct in the way election commission operated, pre-poll gigging, post-poll rigging, हर चीज़ में involved रही है, तो election commission का तो बनता है resignation जीज़ेंगे। साथ उनके नाम के साथ चीफ नहीं लगा था ना, जिसके साथ चीफ लग जाए वो नहीं न रिजाएंगे। आगे लेकिन सल्मानियाजी साथ जो हमने देखा कि ये मकसूस में शिस्ते हैं जिस तरह से भी इनकी तक्सीम हुई, आज सुप्रीम कोट ने का कि गलत है, लेकिन उसके बाद ही सेनेट का election भी हुआ, सदर का इंतखाब भी हुआ, तो आप लोग इसको भी आप चैलेंज क्या कि ये भी दुबारा से इंतखाबात हो क्योंके नमर गेम बदलती है, जी, इसकी ने दो चीज़ें है, एक तो इसकी application मेरे खासे 9-5 से है, तो 9-5 से पहले वाले जो फैसले हैं वो तो protected हैं इस फैसले के तहट, और जहां तक वैसे दूसरी बात है, for instance, ये numbers आने के करते हैं, otherwise, अगर majority उनके पास पिर भी exist करती है, for election of the president, तो मेरे खासे फिर इतना असान नहीं होगा, क्योंके इस पर effect नहीं पड़ेगा, अगर हमारे पास ये seat आ भी जाएं, लेकिन इसकी application prospective है, that means 9-5, exact, अगर मैं डेट गलत बोल रहो, मैंने पढ़ा है उसके फैसले में उसके बाद के फैसले जो है, वो प्रोटेक्टेड नहीं है, उससे पहले वेले तो सारे प्रोटेक्टेड है फैसले नहीं है, तो आप जमात अफरीक इसका मदब करके देखेंगे, काम परक पड़ा है, फिर उसको चैलेंज किया जाए, क्योंकि Senate तो वैसे भी incomplete है, खैबर कि Senate election नहीं हुए, और अब वादे इमकान है कि 10 के करीब निशिस्तें, 10 से 11 निशिस्तें, PTI जीत सकती है वहाँ से, तो फिर नंबर गेम में कुछ Senate में तो फर्क पड़ सकता है, ने लेकिन समीन है एक और बात, जिए फाइनल जब calculations आएंगी, तो देखा जाएगा, लेकिन कि नियाजी साब एक बात ये भी है कि जो ये का जा रहा है कि आज का फैसला तो भले आपके आके में आ गया, लेकिन वजीर आजम मिया शवाज शरीफ ही हैं और वही रहेंगे, सदर मुमलिकत आसफ़नी जरदारी साब हैं और वही रहेंगे, चीफ जिस्टिस काजी चीफ जिस्टिस काजी फाइदा साब कभी हमकान है कि आक्टूबर तक रहेंगे, अदर्वाइज ये एक्वेजन तो थी वो थोड़ी बनाद रहेंगे, लेकिन इसमें वैसे चलिए आप इसको भी अगर रिस्पॉंट करना चाहिए तो जरूर कीजेगा, लेकिन साथ में य उसके उपर तो अब एक नई कानून साजी भी हो चुकी है और उसके मताबक तो रिटार्इड जजेज भी लग सकते हैं और काफी उसमें तब्दील हैं, तो उसका तो फिलाल हमें लग रहा है कि वो मामला तो आप लोगों के लिए उसके लिए आपकी क्या हिक्मत यमली है? जी आपने थोड़ा साइमरान साब के सवाल का जवाब कोती दे दिया इसमें ऐसे था जी एक तो यह है चीफ जस्टिस तो वो नहीं रहेंगे तकरीमन में खाल से 103 दिन रहेंगें और दूसरी बात है यह सदर और वजिर आजम जो है मेरे ख्याल से अगर जो हमारी एलेक्श इस डिसाइड कर देते हैं तो मेरे ख्याल से यह एक्वेजिन भी चेंज हो जाएगी और जहान तक आगे बात है एलेक्शन ट्रिबिउनल की देखें यही दो प्रॉब्लम है सारा अब एलेक्शन कमिशन का और उनके खासकर चीफ एलेक्शन कमिशन का कॉंड़क्ट इतना क कि वो लोग यह चाहते ही नहीं है कि इस मुल्क में जो एलेक्शन ट्रिबिउनल्स बने हैं वो फैसला करें आइन और कानून के मताबिक विदिन इस स्पेसिफाइड टाइम पीरियड जो है कानून के मताबिक तो वो देखें सारी प्रॉसीडिंग्स फ्रस्टेट करते हैं उसके अलावा नयाने कानून आ जाता है, गुर्मन के साथ मिलके कानून बनते हैं और बिल्कु रेडिली एग्री हो जाते हैं कि जो हम रिटारी जजज्जिस अपॉंइंट करेंगे, रिटारी जजज्जिस जिनकी तरखवा उनका टनियोर हर चीजज गरेंटेंडेंट उन से ये फैसले करवाना चाहते हैं हमारे धानली के एक mandate theft हुआ है रॉबरी हुई है ये को एक दो cases का issue नहीं है 270 petitions file किये हैं हम लोगों ने तो अगर ये फैसले time पे हो जाते हैं तो मेरे ख्याल से ये सारी equation change हो जाएगी जो लोग अभी seatों पे बैठे हुमें हैं वो deserve नहीं करते उनको इस मुल्की अवाम ने vote नहीं दिया 270 petitions का मतब तो ये वाग कि अगर आदे भी फैसले आप लोगों के हक में आते हैं तो तब भी आप लोग majority में आ सकते हैं ये बड़ा number होगा लेकिन ये तो अभी victory जो होती है ना वो inches में होती है ना जी पहला step तो ये था हमारा जो right इस धांदली के बाद creator है वो तो हमें पहले मिल जाए अब जो धांदली वाला right है वो हमारा second step है उसके लिए भी इंचाला पूरी जान मारेंगे और मुझे नजर आ रहे देखें Justice Munsoor Ali Shah the way he is conducting the court I am expecting great things in future when he will become Chief Justice इंचाला तो मेरे ख्याल से judiciary की independence जो है वो मुझे और बढ़ती भी नजर आ रही है जो डिशरी अपनी space लेगी जो उस स्रिंक हो गई थी लास्ट मुझे सवाल का जवाब दी दें सिल्मान आज़ी साफ वी होपस हो कि आपकी जो तवकवात हैं सारी कौम है यही चाहती है कि जो भी हमारे आला अदों पे लोग है वो आइन के मताबिक चलें लेकिन यह सर लास है अप लोगों के वाकई कर्वाद है हमने हाजी मुझे समझ आ गया आपके बात कि देखे हमने पूरा उसका प्लान तो कर लिया है इंशाला यह एक दो दिनों में यह चीज सौट भी हो जाएगी सारी इस पर बॉकिंग हो गई है लेकिन अगर यह सवाल आप मेरे से एक साल पहले पूछती नौ माई की फोरण बात तो मेरा बड़ा खच्छा होता है रीजनमल एपरिहंशन होती कि शायद मेरे चालीस एम्मने अगवा भी हो जाते है और उनको कोई पूछता भी ना और वो नजर भी ना आते है चालीस दिन तक और उनकी प्रेस कॉन्फरेंस आ जात है और यह सुप्रीम कोट का ओडर है पंदरा दिन में जमा कराने है तो हमें लग रहा है कि एक तो खान साब का वोट बेंग जो है वो किसी को भागने नहीं देगा अवाम खुद ही सवाल करेगी दूसरी बात सब चीजें सुप्रीम कोट के सामने हो रही है तो अगर कुई चलिए जी आपको एक दफा पर से मुबाद बुजर सल्मान आजिस साब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए